aaj tak radio सुनता है सारा जहाँ।
नमस्कार 16 अगस्त बुधवार के मॉर्निंग न्यूज पॉडकास्ट आज का दिन में आपका स्वागत है। मैं हूँ ख़ुशबू कुमार। जम्मू कश्मीर में बीजेपी पर आरोप लगे हैं कि उसके राज्य संगठन में जम्मू के नेता हावी हैं। पार्टी बैलेंस करने में तो जुट गई है, लेकिन जम्मू और कश्मीर में से किससे ज्यादा तवज्जो देने में पार्टी का फायदा है, सबसे पहले आज इसी पर बात करेंगे। केंद्र सरकार की एक गाइडलाइंस आई थी कि डॉक्टर ब्रांड छोड़ जेनरिक दवाएं लिखना चुने ताकि मरीजों पर बोझ कम पड़े, लेकिन डॉक्टर्स इसका विरोध कर रहे हैं। तो दो अलग अलग धड़ों में ज़्यादा सही कौन है, पॉलिसी एक्सपर्ट से पूछेंगे। फिर हरियाणा के नूह की बात होगी। यहाँ पिछले दिनों हुई हिंसा के आरोपियों में से एक bittu bajrangi को कल पुलिस ने गिरफ्तार किया है। तो क्या धाराएं लगी हैं, कितने गंभीर आरोप हैं इस पर, ये तो बताएंगे ही, लेकिन एक सवाल ये भी है कि कितने आरोपी अभी भी पुलिस की पकड़ से दूर है, पूछेंगे रिपोर्टर से। लेकिन अभी सिक्सटी सेकेंड्स हेडलाइंस का वक्त है, सुनिए शुभम तिवारी से।
भाजपा के दिल्ली हेडक्वार्टर में पार्टी की सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की आज मीटिंग। पाँच राज्यों में चुनाव की तैयारियों पर होगी बातचीत। मीटिंग में प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह, जेपी नड्डा समेत सेंट्रल इलेक्शन कमेटी के पंद्रह मेंबर्स होंगे शामिल। राहुल गांधी आज जाएंगे हिमाचल प्रदेश, कुल्लू में बाढ़ प्रभावित परिवारों से करेंगे मुलाकात। इसके बाद टूरिज्म कॉन्क्लेव में होंगे शामिल। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश में नदियों का जलस्तर बढ़ा, कई नदियां खतरे के निशान से ऊपर। 2024 चुनाव के लिए तैयारियों में जुटी समाजवादी पार्टी, आज से बांदा में दो दिवसीय प्रशिक्षण कैंप होगा शुरू। ताजिकिस्तान में सुबह करीब दो बजकर छप्पन मिनट पर महसूस हुए भूकंप के झटके, चार दशमलव दो रही तीव्रता। और अमेरिका का जॉर्जिया 2020 चुनाव जांच में पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ठहराए गए दोषी।
जम्मू कश्मीर के नए सीट बंटवारे के बाद केंद्र सरकार पर कश्मीर के नेताओं ने आरोप लगाए कि सरकार जानबूझकर कश्मीर की हिस्सेदारी कम करना चाहती है। ऐसे ही कुछ आरोप फिर से लगे हैं, लेकिन इस बार jammukashmir bjp में। एक अंग्रेजी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीर बीजेपी के नेताओं ने इस्तीफे की धमकी देते हुए कहा है कि पार्टी को प्रदेश संगठन में जम्मू के लोगों का दखल कम करना चाहिए। इसके बाद एक एक्शन भी हुआ। पार्टी ने अपने संगठन में तीन बदलाव किए। प्रदेश के सोशल मीडिया प्रभारी अभिजीत जसरोटिया को हटा दिया गया और वीर सराफ, जो दक्षिण कश्मीर में पार्टी के प्रभारी थे, और मुदासिर वाणी, जो उत्तरी कश्मीर के प्रभारी थे, दोनों को अपने जम्मू मुख्यालय में वापस बुला लिया गया। अब तक बीजेपी इस राज्य में सिर्फ एक बार सत्ता में रही है, वो भी पीडीपी के साथ गठबंधन में।
ऐसे में इस बार अकेले चुनाव में जाने की सोच रही बीजेपी के लिए कश्मीर और जम्मू के नेताओं के बीच की ये जो टसल है, वो कितनी बड़ी समस्या है और क्या वाकई स्थिति ऐसी है जैसा कश्मीर के नेताओं के आरोप हैं? पूछा मैंने जम्मू कश्मीर में aaj tak radio रिपोर्टर अशरफ वानी से।
इसमें कोई शक नहीं कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बीच में रस्साकशी चल रही है। इस राजनीति में कहीं ना कहीं जम्मू बनाम कश्मीर वाला एक बार फिर जो है रंग सामने आया है। इसमें कोई शक नहीं है कि कुछ दिन पहले कश्मीर में काफी सुगबुगाहट थी कि कश्मीर के जितने भी बीजेपी के नेता हैं वो मास रिजिग्नेशन करेंगे। होटल में उनकी बैठक चल रही थी, काफी सारा मीडिया बाहर था, लेकिन ऐसा फैसला कुछ सामने नहीं आया। लग रहा था कि बैठक के बीच कुछ वरिष्ठ नेताओं के फोन कश्मीर के नेताओं को आए और उन्होंने वो मास रिजिग्नेशन का फैसला टाल दिया। लेकिन आ, आ, साफ झलकता है जम्मू कश्मीर की बीजेपी इकाइयों में कि कहीं ना कहीं जो कश्मीर में उनके नेता हैं वो बीजेपी की रणनीति से जो जम्मू कश्मीर को लेकर है उससे खुश नहीं है। और ये भी सच है कि जितनी भी जम्मू कश्मीर पार्टी की लीडरशिप है जम्मू कश्मीर की, उसमें वर्चस्व जो है जम्मू के नेताओं का ही है और उसकी वजह भी साफ है क्योंकि कश्मीर के मुकाबले में जम्मू में ही कुछ पार्टी का विस्तार है या पार्टी की छवि है। जहां तक कश्मीर की बात है, कश्मीर में ना ही पहले कभी बीजेपी का कोई बड़ा खास प्रभाव था और ना ही अभी है।
अशरफ जी, बीजेपी के लिए कहा जाता है कि जम्मू रीजन जो है वो उसके लिए चुनावी तौर पर सबसे बड़ी मजबूती है, तो ऐसे में कश्मीर के इस शिकायत को एड्रेस कर पाना और उन पर इस तरह के एक्शंस जो अभी हुए हैं, क्या मुश्किल नहीं बनेंगे आगे चलकर?
बीजेपी की अगर बात की जाए तो जम्मू कश्मीर की राजनीति में वो खास तौर से जो राष्ट्रीय राजनीति है या हम कहें कि नेशनल पॉलिटिक्स है, वो ज्यादा जम्मू कश्मीर पर बीजेपी कर रही है। चाहे अनुच्छेद 370 हटाने की बात हो, जो बीजेपी का पार्टी का एक मुख्य जो मांग थी शुरू से ही, और उसको अब पूरा कर दिया है पार्टी ने। दूसरी तरफ बीजेपी जिस अंदाज से देश में अपनी राजनीति करती है, उसी तरह कहीं ना कहीं जमीन बनाने की कोशिश उनकी लगातार जम्मू कश्मीर में रही है। लेकिन बीजेपी की मुश्किल यही है कि उन्हें कोई प्रमुख चेहरा बतौर नेता कश्मीर में अभी मिला नहीं, और ना ही मुसलमानों में और ना ही कश्मीर में कोई ऐसा नेता जो किसी पार्टी को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में दाखिल हो सके। तो कहीं ना कहीं वो लीडरशिप जो है कश्मीर में बीजेपी की पहले से ही कमजोर रही है। कोई प्रमुख चेहरा उनकी पार्टी का जो चेहरा है वो जम्मू कश्मीर में और खास तौर से कश्मीर में नहीं बन पाया है। जहां तक बीजेपी के जम्मू कश्मीर के चुनावों को लेकर बात है, ये तो साफ है कि अगर जम्मू कश्मीर में चुनाव होते हैं तो बीजेपी का शायद उतना रोल अब नई सरकार में नहीं हो पाएगा, क्योंकि कश्मीर के साथ साथ जम्मू में भी उन्होंने जनाधार काफी खोया है। खासतौर से अनुच्छेद 370 हटाने के बाद जिस अंदाज से जम्मू में डोगरा भारतीय जनता पार्टी से नाराज है और साथ ही साथ कश्मीरी पंडित, जिनमें से अधिकतर जो पलायन करके जम्मू में रह रहे हैं, वो भी भारतीय जनता पार्टी से बहुत नाराज चल रहे हैं। लेकिन अभी तक जो चुनावों की सुगबुगाहट है वो उसमें हो सकता है कि देरी हो जाए। कम से कम 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले संभव नहीं है कि अब जम्मू कश्मीर में चुनाव हो पाएंगे विधानसभा का, क्योंकि जम्मू कश्मीर में फिलहाल जो यहाँ का चुनाव आयोग है जम्मू कश्मीर का, वो स्थानीय इकाइयों के चुनावों की तैयारी में जुटा है और माना जा रहा है कि जो नगर पालिकाओं के चुनाव होने हैं जम्मू कश्मीर में वो अक्टूबर के महीने में हो सकते हैं और चुनाव आयोग जो है वो उनकी घोषणा सितंबर में कर सकता है। तो जाहिर है अगर स्थानीय इकाइयों के चुनाव होंगे तो बहुत जल्द या उससे पहले जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव संभव नहीं है।
शुक्रिया अशरफ जी। नए सीट बंटवारे के बाद बेशक जम्मू के हिस्से बढ़कर तैंतालीस विधानसभा सीटें आई हैं, लेकिन कश्मीर में अभी भी सैंतालीस सीटें हैं। ऐसे में बीजेपी के लिए जम्मू बनाम कश्मीर की लड़ाई चुनावों के लिहाज से मुश्किल बनेगी, ये तो तय है। हेल्थ सेक्टर में, खासकर सरकारी अस्पतालों में इलाज को लेकर अक्सर डॉक्टर पर ये आरोप लगते हैं कि डॉक्टर्स जेनरिक दवाएं नहीं लिखते हैं। किसी एक खास ब्रांड की वो दवाएं जो बहुत महंगी होती हैं और कभी-कभी गैर ज़रूरी भी, वो पर्चे में लिखी जाती हैं और मुफ्त इलाज या सस्ता इलाज सिर्फ स्लोगन बनकर रह जाता है। इस पर बीते शुक्रवार को एनएमसी यानी नेशनल मेडिकल कमीशन ने नई गाइडलाइंस जारी की थी। एनएमसी ने कहा था कि हर रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर को दवाओं की ब्रांड से आगे निकलकर जेनरिक दवाएं लिखनी चाहिए, जो लोगों को गैर ज़रूरी खर्चे और दवाइयों से भी बचाएगा। एनएमसी ने इस फैसले के पीछे एक कारण ये भी दिया कि ऐसा करना लोगों के दवाइयों के खर्चे में 30 से 80% तक की कमी लाएगा, जो ब्रांडेड दवाओं की महंगाई की वजह से बढ़ता चला जाता है। अब इस पर indian medical association की आपत्ति आई है। ये एसोसिएशन भारत में डॉक्टर्स और मेडिकल प्रोफेशनल्स का सबसे बड़ा संगठन है। आईएमए ने इस फैसले के बाद कहा कि ऐसे फैसलों से लगता है कि मेडिकल कमीशन बिना ट्रैक के ट्रेन चलाना चाहता है। एसोसिएशन की ये दलील है कि ये फैसला डॉक्टरों पर ही रहने दिया जाए कि उसे कौन सी दवा लिखनी है, तभी मरीज बेहतर इलाज पा सकेगा। हमने इस गाइडलाइंस और इस पर हो रहे विवाद पर विस्तार से बातचीत की health policy expert Shuchin Bajaj से। शुचिन जी, हम इन गाइडलाइंस पर indian medical association की आपत्तियों पर तो आएंगे ही, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे यही पूछना चाहती हूँ कि इस फैसले को आप एज अ हेल्थ एक्सपर्ट किस तरह से देखते हैं, कितनी ज़रूरी नज़र आती है ये गाइडलाइंस आपको?
देखिए, सरकार की जो इसमें नीयत है वो बहुत अच्छी है, उसमें कोई किसी तरह की तकलीफ नहीं है। सभी लोगों को सस्ती दवाइयां मिले, इक्विटेबल हेल्थ केयर हो, एक्सेसिबल हेल्थ केयर हो। हेल्थ केयर की वजह से भारत में करीब करीब छह करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे गिर जाते हैं हर साल, आ, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको हेल्थ केयर शॉक लगता है कोई, या कोई बीमारी हो जाती है जिसकी वजह से उनको अपना घर बेचना पड़ता है, अपना खेत बेचना पड़ता है, अपने घर के पोजेशंस बेचने पड़ते हैं। तो इंटेंशन अच्छा है कि जेनरिक दवाइयाँ 30 से 80% तक सस्ती होती हैं ब्रांडेड दवाइयों से, तो इसका इंटेंशन अच्छा है। सरकार ने कहा है कि हमें जेनरिक दवाइयाँ लिखनी चाहिए सभी डॉक्टर्स को। एक ये अच्छे इंटेंशन से भी लाया गया है, लेकिन जैसा कि एक नॉर्मल चीज होती है कि उसको पूरी तरह नहीं सोचा गया है, ये पीस मील सोल्यूशन है और इसकी वजह से ये सक्सेसफुल होना बहुत मुश्किल है।
जी, और सरकार ये कह रही है कि ब्रांड्स की डॉक्टरों को सेट करके अनैतिक तरीके से फ़ायदा पाने की कोशिशों को रोकने के लिए ये किया गया है। डॉक्टर्स कह रहे हैं कि अगर जेनरिक दवाओं से मरीज़ को फ़ायदा ना हुआ तो हमारी रेपुटेशन जाएगी। तो डॉक्टर्स की इन आपत्तियों में कितना दम है?
जैसा मैंने कहा, ये आ, पूरी तरह सोचा गया बिल नहीं है। देखिए, एक तरफ से सरकार का एक लॉ है जो कहता है कि शेड्यूल एच दवाइयां जैसे कि एंटीबायोटिक्स, न्यूरोलॉजिकल दवाइयां, कार्डियोलॉजिकल दवाइयां, डायबिटीज की दवाइयां, ये सब बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के मिल ही नहीं सकती। They are not available legally. तो अगर वो मिल ही नहीं सकती और डॉक्टर को दूसरी तरफ बोला गया है कि आप सिर्फ जेनरिक दवाइयां लिखिए, आप ब्रांड लिखिए ही मत, तो ब्रांड का प्रोडक्शन क्यों किया जा रहा है? वो कैसे मिलेगी दवाई किसी को जब डॉक्टर उसको लिख नहीं सकते हैं और लीगली उनकी प्रिस्क्रिप्शन के बिना पेशेंट को मिल नहीं सकती है, तो वो ब्रांड का प्रोडक्शन किया क्यों जा रहा है? सरकार उसको क्यों अलाउ कर रही है? प्रॉब्लम यही होगी कि आप डॉक्टर्स, क्योंकि एक इजीली रेगुलेटेड कम्युनिटी है, क्योंकि उनका प्रैक्टिस का लाइसेंस है, उनकी प्रिस्क्रिप्शन है, हर चीज का प्रूफ है, कोई भी पेशेंट को देखेंगे लिखित में होगा सब कुछ, तो उसको पकड़ना बहुत आसान है। तो इसलिए सरकार ने एक पीस मील पकड़ लिया कि आप नहीं लिखेंगे। लेकिन जब आप जेनरिक लिखेंगे और बाहर आप केमिस्ट के पास जाएंगे तो केमिस्ट वही दवाई उसका जेनरिक एग्जैक्ट वर्जन नहीं रखेगा, वो रखेगा ब्रांडेड जेनरिक दवाइयां, यानी कि लो क्वालिटी दवाइयां जो कि किसी और ब्रांड से अवेलेबल हैं बट नाम जेनरिक है और जो एक नॉर्मल ब्रांडेड मेडिसिन से भी ज्यादा महंगी है एमआरपी पर, लेकिन उसका कॉस्ट प्राइस केमिस्ट के लिए बहुत कम है, तो उसकी मार्जिन बहुत ज्यादा है केमिस्ट के पास। तो इस प्रॉब्लम में ये एक चीज आ जाती है कि केमिस्ट के पास बहुत बड़ी पावर है सब्सटीट्यूशन की, वो सब्सटीट्यूट कर सकता है डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन, कोई भी जेनरिक दवाई लिखी जाएगी उसके लिए वो कोई भी ब्रांड की दवाई जिसमें उसके पास सबसे ज्यादा प्रॉफिट होगा वो दे देगा। और उसमें डॉक्टर्स को यही डर है कि वो लो क्वालिटी दवाई होगी क्योंकि उसका मार्जिन केमिस्ट के पास बहुत ज्यादा होगा, तो इस वजह से उसके लिए डॉक्टर्स को आपत्ति है कि ये पावर केमिस्ट के पास नहीं होनी चाहिए, या तो अगर आप जेनरिक लिखवा रहे हैं तो आप सिर्फ जेनरिक का ही प्रोडक्शन अलाउ कीजिए, कोई ब्रांडेड मेडिसिन बननी ही नहीं चाहिए। तो सब कुछ सिंपल है, फिर जब मिलेगी नहीं और डॉक्टर लिखेंगे नहीं तो केमिस्ट के पास भी वो पावर नहीं है, फिर सबको सेम जेनरिक मेडिसिन ही मिलेगी।
आपने कहा कि मंशा सही है लेकिन जो प्रयास है वो अधूरा है, तो क्या किया जाना चाहिए कि ये प्रयास जो है वो पूरा हो सके अगर ये गाइडलाइन सही नहीं है तो?
इसमें देखिए काम करने की यही जरूरत है कि अगर आप इसको जेनरिक दवाइयों को बढ़ावा देना चाहते हैं और डॉक्टर्स के लिए आपने रूल बना दिया है कि ब्रांडेड मेडिसिन नहीं लिखी जाए, तो उसकी प्रोडक्शन भी एक रूल, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री पर भी एक रूल लगाइए कि कोई भी ब्रांडेड मेडिसिन की प्रोडक्शन नहीं होगी क्योंकि वो मिल ही नहीं सकती आगे आपके पेशेंट्स को, तो सिर्फ जेनरिक दवाइयां ही प्रोड्यूस हों और वही बिकें, तो उससे सब सस्ती दवाइयां मिलेंगी। लेकिन इसमें फिर एक थर्ड पीस मिस होता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, कि अगर सिर्फ जेनरिक दवाइयां मिलेंगी और सिर्फ सस्ती दवाइयां मिलेंगी तो नई दवाइयां बनाने के लिए, बेटर मॉलिक्यूल्स बनाने के लिए, बेटर ड्रग्स बनाने के लिए जो रिसर्च होती है फार्मा इंडस्ट्री में वो कौन करेगा फिर? और अगर रिसर्च नहीं होगी तो ये धीरे-धीरे सब मेडिसिन आउटडेटेड हो जाएंगी और रिसर्च बंद हो जाएगी, तो आगे की बीमारियों से लड़ने के लिए हमारे पास क्षमता बहुत कम रह जाएगी। तो ये कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियो और जो सोल्यूशन प्रेजेंट किया है बहुत ही एडहॉक और पीस मील सोल्यूशन है, जिसके बहुत ज्यादा इफेक्टिव होने के चांसेस बहुत कम है।
बहुत बहुत शुक्रिया सचिन बजाज। और अब बात हरियाणा के नूह की। नूह में हुई हिंसा को अब पंद्रह दिन से ज़्यादा बीत चुके हैं। कल शाम इस मामले में पुलिस ने एक और गिरफ्तारी की। गिरफ्तार किए गए आरोपी का नाम bittu bajrangi है। आरोप है कि ब्रजमंडल शोभा यात्रा से पहले bittu bajrangi ने सोशल मीडिया पर कई भड़काऊ पोस्ट किए थे। फरीदाबाद से की गई इस गिरफ्तारी के बाद अब ये कहा जा रहा है कि पुलिस इस मामले में और भी गिरफ्तारियां कर सकती है। आज bittu bajrangi की कोर्ट में पेशी भी होगी। दूसरी ओर नूह में अब स्थिति सामान्य होने लगी है। कल आज़ादी की सालगिरह पर प्रशासन ने कर्फ्यू में ढील देने का ऐलान किया था। इंटरनेट भी कुछ देर के लिए बहाल किया गया। हालांकि वहां से आ रहे रिपोर्ट्स के मुताबिक हिंसा के बाद नूह से जा चुके लोगों में से ज़्यादातर लोग अब भी वापस नहीं लौटे हैं। तो सबसे पहले कल गिरफ्तार किए गए bittu bajrangi के बारे में हमने और जानकारी ली, कौन है ये और नूह में हुई हिंसा में उसके रोल को लेकर क्या आरोप है, ये हमने पूछा aaj tak radio रिपोर्टर श्रेया चैटर्जी से।
देखिए, bittu bajrangi पे कुल तेरह धाराएं पे एक एफआईआर दर्ज हुआ है जो नूह के सदर पुलिस स्टेशन में दर्ज हुआ है। एक एएसपी की कंप्लेंट के आधार पे, एएसपी उषा की कंप्लेंट के आधार पे ये एफआईआर नूह के सदर थाने में दर्ज हुआ है। और जो धाराएं हैं वो राइटिंग की धाराएं हैं, पुलिस ऑफिसर को अपने काम में रोकने की धाराएं हैं और इसके अलावा आर्म्स लेके आने की धाराएं है, डकैती के भी धाराएं लगे हुए हैं। और ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो गिरफ्तारी कल हुई है वो सीआईए तावड़ू में जाके गिरफ्तार किया है bittu bajrangi को अपने फरीदाबाद के रेसिडेंस से। जो एक सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया उसमें आप देख सकते हैं कि सिविल में जो तावड़ू के सीआईए ऑफिशियल्स थे उन्होंने गए और उन्होंने bittu bajrangi को गिरफ्तार किया। ये बताना और भी जरूरी है कि ये पहला एफआईआर नहीं है bittu bajrangi के खिलाफ। मेवात के दंगों को लेके एक पहले भी एफआईआर bittu bajrangi के खिलाफ दर्ज हो चुका है, जो फरीदाबाद के डबुआ पुलिस स्टेशन में एक अगस्त को दर्ज हुआ था और तीन अगस्त को bittu bajrangi को उस सेम एफआईआर में बेल भी कोर्ट से मिल गया था। लेकिन ये दूसरी एफआईआर है जिसके आधार पर नूह पुलिस ने bittu bajrangi को गिरफ्तार किया है। जब उनको कोर्ट में पेश करेंगे, देखना इम्पोर्टेंट होगा कि कोर्ट किस तरीके से पुलिस को आगे bittu bajrangi की कस्टडी देती है या उनको जुडिशियल कस्टडी में भेजते हैं।
श्रेया, bittu bajrangi की तो गिरफ्तारी हो गई, लेकिन मैं पुलिस की ओवरऑल कार्रवाई को लेकर भी आपसे एक अपडेट लेना चाहूँगी। वो कौन से आरोपी हैं जो अभी भी पुलिस की जद से बाहर हैं इतने दिनों बाद भी?
देखिए, अगर हम पुलिस की पूरी इन्वेस्टिगेशन की बात करें तो अभी भी जो नूह में पुलिस की इन्वेस्टिगेशन चल रही है, कुल 230 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। एफआईआर की भी जो नंबर है वो बढ़ के भी उनसाठ हो चुकी है और इसी के आधार पे जो पुलिस गिरफ्तार कर रही है उन्हीं के क्वेश्चनिंग और इन्वेस्टिगेशन के आधार पे आगे की गिरफ्तारी या एफआईआर रजिस्ट्रेशन हो रही है। तो ये कहना अभी मुश्किल होगा कि आगे जाके हम क्या कोई और अरेस्ट भी देखेंगे, लेकिन ये बिल्कुल पॉसिबल है क्योंकि हमने देखा है कि कम से कम जब इकतीस जुलाई की घटना है और आज हम पंद्रह अगस्त बैठे हैं और आज जाके bittu bajrangi गिरफ्तार हुए, तो कहीं ना कहीं पुलिस कई ऐसे वीडियोस खंगाल रही है, कई सीसीटीवी फुटेज देख रही है और उसके अलावा जो कुल अरेस्ट अभी तक हो चुके हैं उनके इन्वेस्टिगेशन और उनके बयानों के आधार पे भी आगे अपनी इन्वेस्टिगेशन जारी रख रहे हैं। तो ये इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है, पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है। आगे भी हम कई ऐसे और लोगों को भी गिरफ्तार होते शायद देख पाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया श्रेया हमसे बातचीत करने के लिए। और अब वक्त हो गया है हमारे आज के अखबार सेगमेंट का, तो शुभम तिवारी से सुनते हैं कि आज देश दुनिया के अखबारों में कौन सी बड़ी खबरें छपी हैं।
ख़ुशबू, गुड मॉर्निंग। कुछ एक अखबार आज उपलब्ध नहीं है, कल उनकी छुट्टी होने की वजह से। जो अखबार उपलब्ध हैं उनको देखें पढ़ें तो जाहिर सी बात है हर एक अखबार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लाल किले के प्राचीर से देश को संबोधित करते हुए तस्वीरें हैं। एशियन एज अखबार लिखता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने इंडिपेंडेंस डे स्पीच से 2024 के लोकसभा चुनाव का एजेंडा सेट कर दिया है। वहीं इंडियन एक्सप्रेस की हेडलाइन है कि world watching India unstoppable will be back at Red Fort next year. प्रधानमंत्री ने कहा है कि दुनिया हमारी तरफ देख रही है, भारत अब रुक नहीं सकता और मैं यानी 2024 में फिर से लाल किला आऊंगा झंडा फहराने के लिए। वहीं कल 15 अगस्त के कार्यक्रम में मल्लिकार्जुन खड़गे नहीं गए। इस पर भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने ऐतराज जताया, तो इस पर खड़गे साहब की प्रतिक्रिया आई कि उनको कांग्रेस के 15 अगस्त के इवेंट में जाना था, इसलिए वो लाल किले वाले समारोह में नहीं जा सके। इंडियन एक्सप्रेस पर इसके बगल में खबर है कि एलएसी पर भारत और चीन के बीच जारी तनातनी के बीच 19वें दौर की जो बातचीत हुई है, उस पर अमृता नायक दत्ता की रिपोर्ट है कि उन्नीसवें दौर की जो सैन्य वार्ता हुई है, उसमें सीमा विवाद को लेकर कोई बड़ी सफलता नहीं मिली है। दोनों देशों ने पूर्वी लद्दाख में जो वास्तविक नियंत्रण रेखा है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहां के बाकी मुद्दों को जल्द सुलझाने पर सहमति जरूर जताई है, लेकिन दोनों देशों के बीच जो विवाद वाली जगहें हैं उन पर समाधान की दिशा में कोई बातचीत आगे नहीं बढ़ी है। खुशबू, एक खबर मैं जनसत्ता के हवाले से बता रहा हूँ। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल ये स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर ऐलान किया कि महिलाओं के साथ बलात्कार, छेड़छाड़ और दूसरी अपराध के आरोपियों को राज्य में सरकारी नौकरियों से प्रतिबंधित किया जाएगा। इसके अलावा स्कूली पाठ्यक्रम में उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की पढ़ाई, मशीन लर्निंग की पढ़ाई, वहीं राज्य में सरकारी कॉलेज के छात्रों के लिए मुफ्त बस सुविधा देने समेत कुल पंद्रह योजनाओं की घोषणा की है। महिलाओं के खिलाफ जो अपराध करने वालों को सरकारी नौकरी न देने वाली बात है, इसी के आसपास कुछ ऐलान राजस्थान की सरकार ने भी, भी कुछ ही हफ्ते पहले किया था। वहीं झारखंड के पश्चिम सिंहभूम जिले से खबर है, यहाँ माओवादियों के साथ एक मुठभेड़ में झारखंड जैगुआर फोर्स के दो जवानों की कल मौत हो गई। मुठभेड़ में जिन जवानों की मौत हुई है उनमें एक का नाम अमित तिवारी और दूसरे का नाम गौतम कुमार नामक है। वहीं विनेश फोगाट ने ट्रेनिंग के दौरान चोटिल होने के बाद एशियन गेम्स से अपना नाम वापस ले लिया है। उनकी जगह अंतिम पंघाल एशियन गेम्स में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट को एशियन गेम्स में डायरेक्ट एंट्री के विरोध में अंतिम पंघाल और सुजीत कल कल दिल्ली हाई कोर्ट पहुंचे थे। हालांकि उनकी अर्जी बाद में खारिज हो गई थी। इसके बाद विनेश और बजरंग के एशियन गेम्स में हिस्सा लेने का रास्ता साफ हो गया था। लेकिन अब ये खबर है कि विनेश फोगाट ने एशिया टीम से।
नासा ने जुलाई 2023 को शुभम 1880 के बाद से अब तक का सबसे गर्म महीना बताया है, यानी 143 साल का रिकॉर्ड जुलाई की गर्मी ने तोड़ दिया है। ये खबर मैं अभी भास्कर पर पढ़ रही हूँ। अमेरिकी एजेंसी ने ये कहा है कि ये महीना जो है जुलाई का, वो किसी भी अन्य जुलाई की तुलना में 0.24 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा गर्म दर्ज किया गया। नासा ने ये कहा है कि अमेरिका में जो ग्लोबल वार्मिंग का असर है वो साफ तौर पर हम देख सकते हैं और इसीलिए ये ज़रूरत है कि हम तुरंत एक्शन लें। और कुछ दिनों पहले यूरोपियन यूनियन क्लाइमेट ऑब्जर्वेटरी थी, उसने भी जुलाई 2023 को शुभम इतिहास का सबसे गर्म महीना बताया था।
अंतर्राष्ट्रीय खबरों की मैं बात करूँ तो drug regulatory authority of Pakistan DRAP ने कहा है कि पाकिस्तान भारत से किसी तरह की दवाइयाँ इंपोर्ट नहीं करेगा, लेकिन हॉस्पिटल या आम नागरिक चाहें तो वो सरहद पार से दवाएँ खरीद सकते हैं। इसके लिए उन्हें नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट हासिल करना होगा। दरअसल 5 अगस्त 2019 को कश्मीर से आर्टिकल 370 और धारा 35 ए हटाए जाने के बाद पाकिस्तान ने भारत के साथ सारे ट्रेड एग्रीमेंट होल्ड कर दिए थे और पाकिस्तान ने ऐलान किया था कि भारत जब तक ये कदम वापस नहीं लेता, तब तक आपसी कारोबार बहाल नहीं किया जाएगा। वहीं भारत और यूएई के बीच पहली बार लोकल करेंसी में लेन देन हुआ है। भारत ने 10 लाख बैरल तेल खरीदा है और इसका भुगतान रुपए और यूएई की करेंसी दिरहम में किया है। कल इसकी जानकारी यूएई में जो भारतीय दूतावास है, उन्होंने दी। भारत की एनर्जी सिक्योरिटी में यूएई से इंपोर्ट किया गया तेल एक अहम भूमिका निभाता है और यूएई पांचवा बड़ा देश है जिससे भारत अपनी क्रूड ऑयल की ज़रूरतें पूरी करता है। वहीं दूसरा बड़ा देश है जहाँ से एलएनजी और एलपीजी इंपोर्ट की जाती है। ऐसे में दोनों देशों के बीच अगर लोकल करेंसी में भुगतान की बातचीत आगे बढ़ती है तो ये भारत के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। और वही खबर नाइजीरिया से, वहाँ की वायुसेना का एक हेलीकॉप्टर कल क्रैश हो गया। इस क्रैश में नाइजीरिया सुरक्षा बल के 26 लोगों की जान चली गई और 8 लोगों के घायल होने की खबर है। हेलीकॉप्टर दरअसल लुटेरों से हो रही मुठभेड़ के बीच घायलों को रेस्क्यू कर रहा था, लेकिन बाद में वो क्रैश हो गया। तो ये कुल मिलाकर खबरें हैं खुशबू, जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर न्यूज़ वेब पोर्टल्स और कुछ अखबारों में जगह बनाए हुए हैं।
और चलते चलते 16 अगस्त का इतिहास भी जान लेते हैं। तो अट्ठारह में पहली बार लंदन से वॉशिंगटन टेलीग्राफ मैसेज भेजा गया था। ये टेलीग्राफ मैसेज क्वीन विक्टोरिया ने अमेरिकी राष्ट्रपति को भेजा था। आज भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि है। 2018 में आज ही के दिन दिल्ली एम्स में उन्होंने आखिरी सांस ली थी। उन्नीस में पाकिस्तानी गायक नुसरत फतेह अली खान का निधन हुआ। तो aaj ka din podcast में फ़िलहाल इतना ही। इस पॉडकास्ट को प्रोड्यूस किया है रोहित अनिल त्रिपाठी ने। साउंड मिक्सिंग का जिम्मा था नितिन रावत के पास। ख़ुशबू कुमार के साथ थे आप। नमस्कार।